असलाम अलेकुम आज एक और बड़ी इंट्रिस्टिंग और मज़े की रेसिपी आप के लिए लेके आई हूँ और वो है हमारे घर में एक बड़ा फेमस बैंगन का रायता बनता है अच्छा कुछ लोग कहते हैं के हैं कि यह इंडियन रेसिपी है जो भी है हमारे घर में बनत करते हैं लेकिन इसको बनाने का तरीका बड़ा इंट्रिस्टिंग है नॉर्मली हम क्या करते हैं कि हम बैंगन और डिफरेंट चीजें जो सब्जियां वगएरा है वो सालन में बनाते हैं रायते में हमारा जाता खीरा डलता है या टमाटर डलता है बट दिस अवेरी मज़े की एंडिफरेंट रेजिपी और अगें बच्चों को बैंगन वगएरा खिलाने का एक बड़ा बेहतरीन तरीका है अच्छा औविसली मेरी कटिंग स्किल्स जो हैं वह कोई इतनी खास नहीं है लेकिन कोशिश ज़रूर कर रही हूं क्यूंकि बैंगन आपको पता है ज़रा मज़े का उसका टेस्ट आता है एक बात मैं आपको ज़रूर बता दू हमारे जहन में एक बात स्टाक होती है कि जो बैंगन है वो जितना ज्यादा आप उसको पकाएंगे उसका भरता बनाएंगे वो उतना ही बेतर है बट एक्चुली बैंगन अगर हलका सा आप ग्रिल करक तो वो बहुत ही बहुत ही बह ठीके, ये फ्राइड हो जाते हैं, अचा, उसके इलावा फिर एक मैं मिसाला तयार करती हूं, जिसके उपर इसको प्लेस किया जाता है, वो मसाला बनता है, टमाटर, प्याज, अगें, नमक, लाल, मिड्श वगरा, लवाजमात के साथ, थोड़ा सुछ में में धनिया भी डाल जायते के ऊपर हम तड़का लगाते हैं, और वो तड़का बनता है, उसका कड़ी पत्ते का, और गोल मिल्च और जीरे का, So, now, let me show you what I do, सबसे पहले, तो मैं ऐसा करती हूँ ना कि मैं सबसे पहले तो ये जो बेंगन है, इनके पीसे मैंने कट की हैं, ये देखे, ये बेंगन के पीसे मैंने कट कर दी हैं, अब इसको जो है, मैंने इसके अंदर डाल के ना, इस बोल के अंदर, इसके मसाला बगा द अब लगता है जब आप इसको यूज करते हैं, ठंडा ठंडा, लोग जातर गरम करते हैं यूज, ये एक्चुली ठंडा मज़ेका होता है, सो हमने बेसिकली अब इसके ओपर डालनी है, मैं ज़रा दही को भी, अच्छा बाइदवए, खुला दही इस्तमाल करने तो जादा मज़ेका होता है क्योंकि वो हलका सा खटा भी होता है, तो उसका एक अपना ही मुक्तलिफ टेस्ट होता है, सॉल्ट आपने डाल दिया बैंगन के ओपर, आपने थोड़ी सी हल्दी डाल दी, फॉक कलर, मिर्च, अगैं, आपके अपने कमफर्ट जोन पे है कि आप कितना इस जाते हैं, याज रखें कि ये तीन लेयर्स में असमें लबाज मात और मसाले बगारा डाल रहे हैं, सो बी कैफुल कि आप बहुत ज़्यादा ओवर्डूना कर दें, ठीक है, अब ये सिरफ इसके ओपर मसाला लगा हुआ है, इसके ओपर चाट मसाला भी, सारी चीज़े मैं डाल दी हैं, और अब मैं इसको सिरफ इसके ओपर जैसे रब इन करते हैं, ताकि थोड़ा सा उसके अंदर सॉल्ट और ये चीज़ें चली रहे हैं, मुझे पते हैं ये ओड्स के आपको कॉम्बिनेशन लग रही है, बट हम तो इसी तरह बनाते हैं, मैंने भी बच्पन में बनते वे इसी तरह देखा है, तो आप इसको ऐसे से अच्छे से न, इसके ऊपर मसाला लगा दे, ये हमारा स्टेप वन है, जिसको फिर हमने फ्राई करना है, ओईल के अंदर, और उसी के साथ मैं साइमल्टेनियसली जो मसाला तयार करूंगी, जैसे सालिंका नॉर्मल किया इसके जो बैंगन की साइड है अगर वो क्रिस्पी हो जाती है, तो उसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है, तो हमारे बैंगन जो हैं, वो काफी हद तक एक साइड से क्रिस्पी हो गए है, अब दूसरी साइड से भी जब क्रिस्पी हो जाएंगे, तो इनको मैं रिमू प्रास प्राई हो रहे हैं, इनके अंदर हम अभी कुछ ही लमों में डालेंगे अपना बहुत ही यम्य और फ्रेश टमाटर और धनिया यह लेजेंगे, इसमें अब हम तमाटर डाल देंगे, और इसमें धनिया भी डाल दूँगे, और यह मज़े की बेस बन जाएगी हमारे र काश मैं आपको बता सकती कि क्या रेसिपी है तो फिर शाहिए जिंदगी थोड़ी असान हो जाती यह हमारे बैंगन तैयार हो गए रिमेंबर इतने पतले कटे कटे बैंगन है कि they don't need that much time to cook but obviously uncooked नहीं आपने इनको serve करना because फिर उसका उसरा से मजा नहीं आता है यह हमारे बैंगन cooked हो गए अब हम next lot of बैंगन डाल देंगे यह वह बली चीज है जिसकी बकाइदा मेरी friends request करती है कि यार जुगन बैंगन वाला रायता प्लीज बनवा देना so the point is it's one of those things that I love making also मेरे घर में भी बड़े शौक से बनाते हैं सारे because वही बड़ी चीज है ना कि चीज बनाओ ऐसी जो हर बंदा enjoy भी करें अब यह आप देख रहे है अब यह देखे इसमें नमक डाल दिया इसमें हल्दी हम डालेंगे basically we're putting healthy for color बट हल्दी in itself आपको पते है बड़ी हल्दी चीज है थोड़ा सामधनिया डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी डालेंगे अब करेंगे चाट मसाले का क्या तो के प्रस्ट मी चाट मसाले का अपना ही बड़ा मज़े का और यूनीक सा फ्लेवर आता है इसमें तरदुद ज्यादा है लेकिन इस तरदुद इस तरदुद इस वहत है ट्रस्ट में अपने पानी लगा दिया ताके वो अच्छे से जो है वो निक्स हो जाए ब्लेंड हो जाए अब हर बंदा मज़े डाटता है कि उमली से टेस्ट करती हो लेकिन हम तो बच्पत से उमलियों से लोगों को टेस्ट करते वे देख रहे हैं और नमक कम था वो हमने डाल दिया अब हमने अपने बैंगन जो है वो टर्न कर दिये ताके दूसरी साइट भी कोक हो जाए साइमल्टेनियस्ली काम करना सीखें ट्रस्ट मी जिन्दगी असान हो जाएगी आपकी अच्छा अब यह जो मैं जिसमें बैंगन फ्राई करी हूं न इसी ओएल के अंदर ना मैं फिर तड़का भी तयार करेंगी सो यह वाला तेल उस तरह से वेस्ट नहीं होगा यह भी अल्मॉस्ट डान है यह हमने हमारे बैंगन भी तयार हो गए वो भी हमने निकाल लिए चीजें साइमल्टेनियसली हो सकती हैं लोग क्या करते हैं कि एक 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 करके जब चीज बनाते ना तो उसकी वो टेस्ट और वो लुक भी नहीं आती यह वाला मैं चूला बन करने लगी हूँ क्योंकि इसी ओईल में मैं तड़काबाद में तयार करूँगे यह भी हमारा रेडी हो गया यह आ गई हमारी डिश जिसके अंदर हमने इसको सर्फ करना है So now I will show you कितने मज़े से और कितनी असानी से यह देखें ठीक हो गया यह आपका एक मज़े का बेस आगया अब इस बेस को ऐसे से मैं स्प्रेड कर दूँगी इसके उपर मैं रखूंगी बैंगन और इसके उपर फिर हम अपने योगर्ट का मिक्स बनाएंगे योगर्ट के मिक्स बढ़ दो मिनट लगेंगे उस मिक्स के बाद फिर अशर्जजद जही के अंदर अमने सिर्फ नमक चार्ट मसाला गया और साथ में हमने लेना हे नमक चार्ट मसाला और उसके साथ साथ 있지 छ़िड़ान तो पुना हूमने इश्यू नहीं रहेगा, यह देखें, यह हमने इसके उपर आप बैंगल डाल दियो, ठीक है, अब योगर्ट, दही के अंदर हमने सॉल्ट डालना है, ठीक है, नमक आगया दही के अंदर, उसके साथ-साथ हमने जीरा डालना है, और हमने चाट मसाला है, जो हर बंदा बना भी सकता है, उसे एंजॉय भी कर सकता है, और फिर आपकी फीड़बैक भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टन्ट होती है, तो प्लीज साथ-साथ फीड़बैक भी शेयर करें, ठीक है, थोड़ा साथ इसमें मुझे नमक कम लग रहे है, वह हमने डाल दिया, अच्छा, अब हम इसके उपर से योगर्ट का मेजा डाल देंगे, ये लें जी, बहुत जादा ओवर्डू नी करना इतना डालना है, जितने कि आपको जरूरत है, ये आपका हो गया ठीक हो गया, अब आगए हम अपने फाइनल स्टेज की तरफ, विच इस दे तड़का, जीरा, गोल मिर्च, एंड कड़ी पता, अब आपका, अब आपका, कोई इतनी लंबी चोड़ी खप वाला काम नहीं है, असान तरीन रेसिपी है, असान तरीन इसका तड़का है, आपन मेरा पॉइंट हमेशा यही होता है कि चीज वो करें, जो आप भी एंजॉय करें, आपकी फैमली भी एंजॉय करें, और बनाएं वो चीजें जो हर बंदा जो है, वो असानी से बना सकें, अब ही हमारा, तड़का आ गया उपर से, ज्यादा जो डाइट कॉंशिस लोग हैं, वो नहीं तड़का डालना चातें, ना डालें, बट एक्चुली इसकी फाइनल लोग किसी से निकलती है, जो सची बात है, और कड़ी पता खेर मुझे तो बहुत ज़्यदा पसंद है, जिसको नहीं पसंद, ये लिजिए जी, काफी बड़ा मैस बनाया, लेकिन तयार कर दि जिए पिस नाँ, झाल सची से तियालिई झरत भी पी किसी बाltर मालें, झाल सकते हैала जाल डालें, जिए खेर सोनी उपेटलें, आ जार वोलेगा सथूपनाने पालें, जिर रालें, अछाएनियं उाटाँने बाया हरta जारता है, प्ले उः वाहीं आटे प्याउ़राय से